इस सीरीज के पिछले वीडियोस अगर आपने नहीं देखे हैं तो प्लीज देख के आ जाएं। लंबा सा गैप आ गया है ना, कोई बात नहीं, अब वीडियोस रेगुलर आएंगी। शुरू करते हैं cells of innate immune system से। जैसा कि मैंने कहा, cellular command, innate immune system का कमांड संभालते हैं ये सेल्स। बात करेंगे हम फैगोसाइट्स की, नेचुरल किलर सेल्स की, मास्ट सेल्स एंड बेसोफिल्स की, डेंड्रिटिक सेल्स की और कुछ और सेल्स जो हैं जैसे कि यूसिनोफिल्स, प्लेटलेट्स और आरबीसीज। ठीक है, आउटलाइन पहले जल्दी से देख लेते हैं। बात करते हैं सबसे पहले फैगोसाइट्स की। फैगोसाइट्स यानी खाने वाले सेल्स। उसमें आते हैं कुछ मोबाइल फैगोसाइट्स, कुछ हो सकते हैं आपके mononuclear phagocyte system. Mobile phagocytes की बात करते हैं जो घूम सकते हैं यानी पेट्रोलिंग ड्यूटी संभालते हैं। उसमें आते हैं पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर सेल्स यानी पीएमएन, और इसमें जो मेन मेंबर है वो है न्यूट्रोफिल्स। न्यूट्रोफिल्स को मैंने एनपी करके लिखा है, ठीक है। अब मोनोन्यूक्लियर फैगोसाइट सिस्टम में आते हैं मोनोसाइट्स और मैक्रोफेजेस। बेसिकली मोनोसाइट्स ब्लड में होते हैं और यही जब टिश्यूज में सेटल कर जाते हैं तो इन्हें हम मैक्रोफेजेस बोलते हैं। बचपन में अगर आपने पोकेमॉन देखा होगा तो अगर मैं आपको बताऊं पीकाचू से राइचू या फिर चार्मैंडर से चारिजार्ड, आप समझ जाओगे ये वही केस है। मोनोसाइट्स का मैक्रोफेज बनना बेसिकली उसका विकसित होना होता है। वो जब ब्लड में यानी सर्कुलेशन में होता है तब वो मोनोसाइट कहलाता है, और मैक्रोफेज जब वो टिश्यू में जाके सेटल हो जाता है, अलग-अलग टिश्यूज में अलग-अलग नाम, ये हम बाद में डिटेल में देखेंगे। अच्छा, इन फैगोसाइट्स का जनरल प्रोसीजर क्या होता है एक्शन का? सबसे पहले तो कीमोटैक्सिस, पहचान के उस जगह पे जाके पहुंचेगा, उस पर्टिकुलर पार्ट से जाके जुड़ेगा, उसे फैगोसाइटोज करेगा यानी उसे खा जाएगा और फाइनली उसे मार डालेगा। डिटेल्ड प्रोसीजर बाद में देखेंगे। आते हैं नेचुरल किलर सेल्स पे यानी एनके सेल्स। ये थ्रू आउट बॉडी टिश्यूज में मिलते हैं। मेनली ये नेचुरल किलर सेल्स सर्कुलेशन में मिलते हैं और इनका जो फंक्शन होता है, आ, नाम से ही पता चल रहा है, ये बेसिकली सुपारी किलर्स होते हैं। उन्हें बताया जाता है कि तुम्हें इन लोगों को मारना है। बेसिकली ये अपने ही सेल्स को मारता है, जो भी इन्फेक्टेड सेल्स होते हैं ना, उन इन्फेक्टेड सेल्स को ही जाके ये मारता है। तो बेसिकली वायरल इन्फेक्शन जब होता है तो सेल सरफेस मॉलिक्यूल्स चेंज होते हैं, इसी चेंज को वो डिटेक्ट करता है, परफोरेंस ग्रैंजाइम से एपोप्टोसिस ला के फाइनली उन सेल्स को मार डालता है। इसके अलावा एनके सेल्स इंटरफेरॉन गामा भी बनाते हैं, जो कि नेबरिंग सेल्स जो कि अनइन्फेक्टेड हैं उनको प्रोटेक्शन भी देते हैं। अच्छा, अब बात करते हैं मास्ट सेल्स और बेसोफिल्स की। मास्ट सेल्स हमें मोस्टली कनेक्टिव टिश्यूज में मिलते हैं और बेसोफिल्स सर्कुलेशन यानी ब्लड वगैरह में मिलते हैं। ये दोनों ही जन्म लेते हैं बोन मैरो से। आ, ये पूरा प्रोसेस हम बाद में देखेंगे। सिमिलर मॉर्फोलॉजी होता है इनका और फंक्शंस भी सिमिलर होते हैं। इनका एक्टिवेशन अगर होता है तो इनमें हो जाता है डीग्रैनुलेशन। ये ग्रैनुलोसाइट्स होते हैं जिनमें ग्रैन्यूल्स होते हैं, ये ग्रैन्यूल्स निकल जाते हैं और इनमें से कुछ फार्माकोलॉजिकल मीडिएटर्स निकलते हैं जो कि कुछ इंपॉर्टेंट चीजों को अंजाम देते हैं। पहला, ये वैसोडाइलेशन को बढ़ा देता है, यानी ब्लड फ्लो बढ़ जाता है, वैस्कुलर परमिएबिलिटी बढ़ता है और डब्ल्यूबीसी का माइग्रेशन भी बढ़ता है। बेसिकली इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स की बात कर रहे हैं हम लोग, जिसे ये बढ़ावा देता है। नेक्स्ट आते हैं डेंड्रिटिक सेल्स पे। डेंड्रिटिक सेल्स को हमने डीसी के फॉर्म में लिखा है। ये तीन टाइप के होते हैं, लैंगरहैंस सेल्स, इंटरडिजिटेटिंग सेल्स और फॉलिकुलर डेंड्रिटिक सेल्स। ये बेसिकली इंटरफेस का काम करते हैं इनेट और एडेप्टिव इम्यूनिटी के बीच का, ठीक है। तो बेसिकली ये एंटीजेंस को रिकॉग्नाइज करते हैं, वो एक इनेट रिस्पॉन्स होता है रिकॉग्नाइज करना, फिर प्रोसेस करते हैं, फिर इसे प्रेजेंट करते हैं एडेप्टिव इम्यूनिटी के उन टी सेल्स के पास, ठीक है। अच्छा, अब कुछ और सेल्स भी होते हैं जैसे ईओसिनोफिल्स, जिसे हमने ईपी के फॉर्म में लिखा है। ये बेसिकली टॉक्सिन से मारते हैं, क्या मारते हैं बाद में देखेंगे। प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स मीडिएटर्स का काम करते हैं और कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेशन करते हैं। इसके अलावा आरबीसीज, वो भी बाइंड करते हैं इम्यून कॉम्प्लेक्सेस से और उसे रिमूव करने में मदद करते हैं। सारे रोल्स हम डिटेल में अब देखेंगे एक एक करके।
तो यहाँ तक हम देख रहे थे outline cells of innate immune system का। आने वाले वीडियोस में हम देखने वाले हैं इन सारे सेल्स की डिटेल्स, ताकि ये हमारे दिमाग में हमेशा के लिए छप जाए। Thanks a lot for watching and stay tuned for the next videos.